सब्गम तो लक् presqueर नभर 11 का हमारा लक्षर है वर्च्वल डेक्स्टॉप के बारे में तो आई मीं पर आपको एकृप्षिन प्लिक करेंगके तो जो जो विटो मेरे पास कुली हुई है सारी विंडोज मुझे शूओ करेगा यहां पर कौन-कौन सी Windows खुली हुई है Google Chrome खुला हुआ है और यह सब चीज़े मेरे पास खुली हुई है तो यहां पर उपर एक option आ रहा है New desktop प्लस करके उस पर प्लिक करेंगे तो यह डेक्स टॉप भी आपका बन जाएगा फिर निव डेक्स टॉप पर इस पर मेरे पूछ भी नहीं है थ्री भी खाली है फॉर भी खाली है तो अब यह देखे फन पर मेरे पास जो है Google Chrome है अब मैं चाहता हूं इसको मैं डेक्स्टॉप 2 पर लेके जाओं तो मैं सिंपल ड्राइग करके इसको लेया सकता हूं यह मैंने ड्राइग किया इसको डेक्स्टॉप 2 पर आ गया यह जैसे मैं desktop 4 को close करूंगा 3 को close करूंगा तो जैसे मैंने 3 को close किया तो यह Chrome जो था desktop के लावा ये Chrome मेरे पाद desktop 1 में आ गया है तो ये छोटा सा concept था Windows 10 के अंदर virtual desktop का ओके थैंक्यू गरे मच